Hello students, welcome to G1 Classes. आज के इस video में हम फिर से देखने वाले हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान और ये लेक्चर नंबर 24 होगा जिसमें सैयद वंश और लोदी वंश को हम COMPLETE करने वाले हैं। लेक्चर नंबर 23 में तुगलक वंश को हमने COMPLETE किया था, जिसमें हमने वो पॉइंट देखे थे जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज इस video में सैयद वंश और लोदी वंश को COMPLETE करने वाले हैं। लास्ट video में हमने ये पढ़ा था कि तुगलक वंश का अंतिम शासक जो था वो नसीरुद्दीन महमूद तुगलक था और नसीरुद्दीन महमूद तुगलक के समय में तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था, जिसमें तैमूर लंग की विजय हुई थी और तैमूर लंग ने अपने सेनापति खिज्र खां को वहाँ का शासक बना दिया था और इसी ने सैयद वंश की स्थापना दिल्ली सल्तनत पर कर दी थी। तो यहाँ से हम आज स्टार्ट करेंगे। तो सैयद वंश को आप याद रखिएगा कब से कब तक इसका टाइम पीरियड रहा, चौदह से चौदह ईस्वी से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर इसने राज्य किया, जो कि सैंतीस वर्ष लगभग इसने शासन किया है। तो यहाँ पर सैयद वंश के बारे में आप याद रखेंगे कि संस्थापक कौन रहे। संस्थापक हैं खिज्र खां और सैयद वंश सबसे कमज़ोर वंश कहलाया, ये आप याद रखिएगा, क्योंकि सैयद वंश के जो भी राजा थे वो इतने शक्तिशाली नहीं थे जितने जो और वंश हुए हैं, जैसे तुगलक वंश है और खिलजी वंश है, इतने राजा शक्तिशाली नहीं थे सैयद वंश के जितने उन वंश के थे। तो यहाँ पर दिल्ली सल्तनत में सभी शासक सुल्तान की उपाधि धारण किए थे, पर सैयद वंश का ऐसा शासक जिसने सुल्तान की उपाधि धारण न करके अपना आप को रैयत ए आला उपाधि से नवाजा था। तो याद रखिएगा, ऐसा कौन सा शासक था जिसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, तो वो था सैयद वंश का राजा खिज्र खां और उसने उपाधि धारण की थी रैयत ए आला। क्या नाम है? रैयत ए आला। आपको कभी-कभी क्वेश्चन एग्जाम में ये भी मिल सकता है कि रैयत ए आला किसकी उपाधि है। रैयत ए आला उपाधि है खिज्र खां की, और खिज्र खां किस वंश का शासक है, ये है सैयद वंश का। इसको आप याद रखेंगे। खिज्र खां कौन था, तो हमने बताया कि तैमूर लंग का सेनापति था जिसने आक्रमण किया था दिल्ली पर, और किसके समय में, नसीरुद्दीन महमूद तुगलक के समय में तेरह सौ अट्ठानवे में। इसको आप याद रखेंगे।
अब देखिए खिज्र खां जो है इसने खुद को मोहम्मद साहब का वंशज भी बताया था। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि ऐसा कौन सा शासक था जिसने खुद को मोहम्मद साहब का वंशज बताया। तो दिल्ली सल्तनत में ऐसा एक ही शासक रहा है खिज्र खां, जिसने मोहम्मद साहब का वंशज खुद को बताया था, और वो था तैमूर लंग का सेनापति खिज्र खां। खिज्र खां नियमित रूप से एक काम करता था कि वो क्या करता था, तैमूर का एक पुत्र था शाहरुख, उसको कर के रूप में, कर के रूप में जो है, जो बोलते हैं कि जो कर होते थे, धन दौलत होती थी, उनको भेजा करता था। ये उसका नियमित रूप से काम था कि खिज्र खां जो है नियत, नियमित रूप से किसको कर भेजा करता था, ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो खिज्र खां नियमित रूप से कर भेजा करता था तैमूर के पुत्र को, और तैमूर के पुत्र का नाम था शाहरुख। खिज्र खां ने जिसका खुतबा पढ़वाया वह कौन था? खुतबे का मतलब ये होता है कि जो जुमे की नमाज होती है, जुमे की नमाज में सुल्तान का नाम लिया जाता है, लेकिन खिज्र खां ने ऐसा नहीं किया। वो क्या किया था कि जो शाहरुख था, यानी जो तैमूर का पुत्र शाहरुख था, उसका खुतबा उसमें पढ़वाया था कि जुमे की नमाज के बाद जो सुल्तान का नाम लेते थे उसकी जगह पर शाहरुख यानी कि जो तैमूर का पुत्र था उसका नाम लिया जाना है। खिज्र खां की मृत्यु के बारे में बात करें तो 20 मई 1421 को इसकी मृत्यु मानी जाती है। तो एक बार आप देख लीजिएगा सैयद वंश को रिपीट करके, जैसे सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? खिज्र खां। और सैयद वंश सबसे कमजोर शासक शासनकाल कहलाया और दिल्ली सल्तनत के सभी शासक सुल्तान की उपाधि धारण किए थे, लेकिन सैयद वंश का एक ऐसा शासक जो खिज्र खां था जिसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की और उसने अपना आप को रैयत आला उपाधि से नवाजा था। खिज्र खां जो है तैमूर लंग का सेनापति था और तैमूर लंग का जब ये सेनापति था तो उसने मोहम्मद साहब का खुद को वंशज बताया। और खिज्र खां नियमित रूप से कर भेजा करता था किसको? तैमूर के पुत्र शाहरुख को, और उसी का उसने खुतबा पढ़वाया। और खिज्र खां की मृत्यु 1421 ईस्वी में हो गई थी। अब आगे चलते हैं, खिज्र खां के बाद दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर कौन बैठता है? तो खिज्र खां के बाद उसका पुत्र मुबारक खां गद्दी पर बैठता है। यानी मुबारक खां कौन था? मुबारक खां खिज्र खां का पुत्र था। मुबारक खां की उपाधि अगर देखें तो शाह थी। तो इसने जो है अपना नाम बदल करके मुबारक खां से क्या कह, क्या कर दिया? मुबारक शाह कर दिया। यानी कि लोग इसको मुबारक शाह के नाम से जाने लगे थे। मुबारक शाह ने एक नगर का निर्माण कराया था और उस नगर का नाम था मुबारकाबाद। जैसे तुगलक वंश में तुगलकाबाद हमने पढ़ा था, इसी तरीके से मुबारक शाह ने एक नगर का निर्माण कराया जिसका नाम है मुबारकाबाद। और मुबारकाबाद आप याद रखिएगा कहाँ पर पड़ता है, ये यमुना के किनारे पड़ता है, यानी मुबारकाबाद। आप इसको जरूर याद रखेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें कि मुबारका शाह, जो मुबारक शाह है, इसके दरबार में एक कवि रहते थे।
और वे जो कवि थे उनका नाम था यहिया बिन अहमद सरहिंदी। यहिया बिन अहमद सरहिंदी, जिनकी पुस्तक है तारीख ए मुबारक शाही, जो बताती है कि सैयद वंश कैसे और किस तरीके से संस्थापक से लेकर के एंड तक चला, इसकी जानकारी हमें इसी ही बुक में मिलती है जिसका नाम है तारीख ए मुबारक शाही। अब यहाँ पर हमने ये पढ़ा था कि मुबारक शाह के दरबार में कवि रहते थे, तो क्वेश्चन कैसे बनता है कि यहिया बिन अहमद सरहिंदी किसके दरबारी कवि थे? तो यहिया बिन अहमद सरहिंदी कवि थे मुबारक शाह के। और मुबारक शाह कौन था? मुबारक शाह था खिज्र खां का पुत्र। और खिज्र खां किस वंश का शासक था या किस वंश का सुल्तान रहा? तो सैयद वंश का सुल्तान ये दोनों ही रहे थे, इसको आप याद रखेंगे, खिज्र खां और उसका पुत्र मुबारक खां, जिसको बाद में उपाधि देकर के मुबारक शाह कर दिया गया। ठीक है, अब देखिए आगे, सैयद वंश का अंतिम शासक जो है कौन रहा? वो अलाउद्दीन आलम शाह रहा। अलाउद्दीन आलम शाह। तो हमने क्या कहा था कि सैयद वंश के अंतिम शासक तक हमने बात की, जो भी क्वेश्चन बनने वाले थे सभी क्वेश्चन हमने देखे। इसके बाद आता है लोदी वंश, और लोदी वंश का शासनकाल दिल्ली सल्तनत पर 75 वर्ष तक रहा, इसको आप याद रखेंगे। और लोदी वंश दिल्ली सल्तनत काल का अंतिम वंश है, इसको आप याद रखिएगा। पांचवें नंबर का वंश आता है लोदी वंश, और लोदी वंश का शासनकाल रहा 1451 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक। 1451 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा, इसको आप याद रखिएगा, जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद लोदी वंश के संस्थापक की बात करें तो लोदी वंश का संस्थापक का नाम है बहलोल लोदी। क्या नाम है? बहलोल लोदी। और बहलोल लोदी जो है एक अफगानिस्तान का निवासी था। तो इस तरीके से ये बोला जाता है कि लोदी वंश में दिल्ली सल्तनत पर अफगान वंश की स्थापना किसने कर दी? बहलोल लोदी ने कर दी। और बहलोल लोदी की जो उपाधि मानी जाती है वो बहलोल लोदी की उपाधि का नाम बहलोल शाह गाजी कहा जाता है। क्या नाम है? बहलोल शाह गाजी। तो संस्थापक बहलोल लोदी लोदी वंश के हैं, कहाँ के निवासी? अफगानिस्तान के, इसीलिए अफगान वंश का उदय लोदी वंश को ही कहा जाता है और उपाधि बहलोल शाह गाजी। लोदी वंश का एक ऐसा शासक जिसने दिल्ली पर पहली बार यानी कि पहला अफगान राज्य स्थापित किया, और पहला अफगान राज्य स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? तो वो है बहलोल लोदी। यानी जब ये अफगानिस्तान का निवासी था तो दिल्ली सल्तनत पर लोदी वंश के रूप में अफगान राज्य यानी कि अफगान वंश की स्थापना का श्रेय भी बहलोल लोदी को ही जाता है।
बहलोल लोदी ने सिक्के चलाए थे और उन सिक्कों को क्या कहा गया? बहलोल सिक्के। ठीक है, यानी कि बहलोल लोदी ने अपने शासनकाल में कुछ सिक्के चलाए जिनको बहलोल सिक्के कहा जाता था। और सबसे ज़्यादा समय तक दिल्ली की गद्दी पर रहने वाला सुल्तान बहलोल लोदी ही है। इससे ज़्यादा समय तक जितने भी हमने शासनकाल पढ़े हैं उनमें कोई शासक इससे ज़्यादा टाइम तक गद्दी पर नहीं रहा। तो सबसे ज़्यादा समय तक दिल्ली की गद्दी पर रहने वाला सुल्तान कौन है? बहलोल लोदी। इसको आप याद रखिएगा। दिल्ली सल्तनत का एक ऐसा शासन, एक ऐसा शासक जो सरदारों के खड़े होने पर खुद खड़ा हो जाता था। कहने का मतलब ये है, जब ये दरबार में बैठा करता था तो अगर जो भी इसके दरबारी सरदार हैं अगर वो खड़े हो गए तो ये उनके सम्मान में खड़ा हो जाता था। तो वो कौन था? बहलोल लोदी। तो क्वेश्चन ये बनता है कि दिल्ली सल्तनत का ऐसा कौन सा शासक जो अपने सरदारों के आने पर या अपने सरदारों के खड़े होने पर खुद भी खड़ा हो जाता था, उसका नाम है बहलोल लोदी। बहलोल लोदी के बारे में एक क्वेश्चन और याद रखिएगा कि बहलोल लोदी अपने सरदारों को क्या कहकर पुकारता था। तो बहलोल लोदी अपने सरदारों को क्या कहकर पुकारता था? मकसद ए अली। उनका जो नाम था मकसद ए अली, ये एक उपाधि थी जो वो अपने सरदारों को देता था। इसके बाद आप याद रखेंगे कि बहलोल लोदी का एक पुत्र भी था। बहलोल लोदी का एक पुत्र था जिसका नाम निज़ाम खां था। क्या नाम था? निज़ाम खां। और 17 जुलाई चौदह सौ नवासी ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर निज़ाम शाह बैठा। इसका मतलब ये है कि चौदह सौ नवासी में बहलोल लोदी की मृत्यु हुई। निज़ाम खां की उपाधि सुल्तान सिकंदर शाह थी और सुल्तान सिकंदर शाह जब उसको उपाधि मिली तो इसने अपना नाम निज़ाम खां से बदल करके सिकंदर लोदी कर लिया। ठीक है, तो याद रखिएगा निज़ाम खां, निज़ाम खां कौन था? बहलोल लोदी का पुत्र, और इसकी उपाधि थी सुल्तान सिकंदर शाह और इसी पर इसका नाम पड़ा सिकंदर लोदी। तो कभी-कभी आपके सामने ये क्वेश्चन बनता है कि सिकंदर लोदी के बचपन का नाम क्या था? तो सिकंदर लोदी के बचपन का नाम निज़ाम खां था, याद रखिए। आगरा शहर की स्थापना किसने की और कब की थी? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आपके सामने कई बार मिलता है। तो आगरा शहर की स्थापना जो की थी वो सिकंदर लोदी ने की थी और कब की? 1504 ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी।
एक क्वेश्चन सिकंदर लोदी के समय में आप याद रखेंगे कि सिकंदर लोदी भूमि नापने के लिए कौन सा प्रमाणिक पैमाना प्रचलन में लाया था। यानी सिकंदर लोदी ने एक पैमाना बनाया जिससे भूमि नापने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हुई और उस पैमाने का नाम गजे सिकंदरी रखा था। और गजे सिकंदरी जो पैमाना था वो किस धातु का हुआ करता था? तो धातु का ना हो करके वो बांस का बनाया जाता था। और उसमें कितनी लंबाई होती थी? तो उनतालीस इंच उसकी लंबाई होती थी, जिसको गजे सिकंदरी कहा जाता था। इसको आप याद रखेंगे। तो सिकंदर लोदी के शासनकाल में भूमि नापने के लिए एक पैमाना बनाया गया जिसका नाम गजे सिकंदरी पड़ा और जो बांस का बनाया जाता था और उसकी लंबाई उनतालीस इंच रखी जाती थी। सिकंदर लोदी के बचपन का नाम हमने आपको बताया निज़ाम खां था। इसकी उपाधि के ऊपर इसका नाम बदल कर के सिकंदर लोदी कर दिया गया। सिकंदर लोदी के बारे में एक और क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम शक्तिशाली सुल्तान सिकंदर लोदी ही बना था, यानी कि इसके बाद कोई सुल्तान अगर बना तो वो इतना शक्तिशाली नहीं था जो दिल्ली सल्तनत पर सिकंदर लोदी के जो बराबरी कर सके। इसके बाद कोई ऐसा सुल्तान नहीं था। तो अंतिम शक्तिशाली सुल्तान कौन था दिल्ली सल्तनत पर? सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी के बारे में अगर बात करें तो इन्होंने अपनी राजधानी दिल्ली से हटाकर आगरा कर दी थी, यानी कि आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने करवाई 1504 ईस्वी में, और इसी के चलते दिल्ली से इसने अपनी राजधानी को हटा करके कहाँ पर कर लिया? इसने कर लिया आगरा को। तो राजधानी दिल्ली से हटाकर कहाँ? आगरा को बना दिया। एक मंदिर था ज्वालामुखी मंदिर, उसमें जो मूर्ति थी उसको किसने ध्वस्त किया था, उसको किसने जो है नष्ट किया था? तो वो था सिकंदर लोदी। यानी ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति किसने तोड़ी थी, किसने ध्वस्त की थी? सिकंदर लोदी ने। और सिकंदर लोदी के समय में 24 घंटे न्याय मिलता था। मतलब ये कहा जाता है, क्वेश्चन ये बनता है कि 24 घंटे न्याय देने वाला सुल्तान दिल्ली सल्तनत में कौन था? सिकंदर लोदी का नाम उसमें सबसे पहले आता है। तो 24 घंटे न्याय देने वाला सुल्तान कौन? सिकंदर लोदी। इसको आप याद रखेंगे। सिकंदर लोदी के टाइम पीरियड में एक काम और हुआ कि देखिए सिकंदर लोदी जो है कविताएं लिखता था, ठीक है, खुद कविताएं लिखता था और जो भी ये कविताएं लिखता था उस उन कविताओं का जो शीर्षक होता था वो होता था गुलरुखी। क्या होता था? गुलरुखी। तो क्वेश्चन ये आता है कि गुलरुखी नामक शीर्षक से कविताएं लिखने वाला शासन सॉरी शासक कौन था? तो कविताएं लिखने वाला शासक या फिर कविताओं को लिखने वाला सुल्तान दिल्ली सल्तनत में कौन हुआ? सिकंदर लोदी। और सिकंदर लोदी द्वारा लिखी गई जो भी कविताएं थी उनका शीर्षक क्या होता था, उनका टाइटल क्या होता था? उनका शीर्षक होता था गुलरुखी। एक क्वेश्चन और है कि बादलगढ़ का किला कहाँ पर है? बादलगढ़ का किला पड़ता है आगरा में। कहाँ पर पड़ता है? आगरा में। और बादलगढ़ का जो किला आगरा में पड़ता है उसका निर्माण किसने करवाया था, उसको किसने बनवाया था? वो बनवाया था सिकंदर लोदी ने। किसने बनवाया? सिकंदर लोदी ने। तो बादलगढ़ का किला काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो बादलगढ़ का किला किसने बनवाया? सिकंदर लोदी ने। और कहाँ पर बनवाया था? ये बनवाया था आगरा में। अब देखिए, गरीबों को भोजन जो मुफ्त में देता था, मुफ्त में गरीबों को भोजन कराने वाला कौन था? सिकंदर लोदी। किसको माना जाता है? सिकंदर लोदी कि ये गरीबों को मुफ्त में भोजन कराता था। कौन? सिकंदर लोदी। अपने शासनकाल में इसने ऐसा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन सिकंदर लोदी की मृत्यु का है कि कब हुई? तो सिकंदर लोदी की मृत्यु 1517 ईस्वी में। और इसका क्या कारण रहा कि सिकंदर लोदी की मृत्यु हुई? तो कारण रहा गले की बीमारी। तो सिकंदर लोदी की मृत्यु गले की बीमारी के कारण 1517 ईस्वी में हो गई थी। और जब मृत्यु हो गई, मृत्यु होने के बाद इसका मकबरा बनाया गया और इसका मकबरा जो है सभी सिकंद सभी सुल्तानों से अलग था। और अलग क्यों? क्योंकि हमने ये पढ़ा कि किसी सुल्तान का मकबरा चतुर्भुजीय है, किसी का त्रिभुजीय है, लेकिन इसका जो मकबरा बना था तो ये पहला ऐसा सुल्तान जिसका मकबरा अष्टकोणीय था। और अष्टकोणीय मकबरे वाला पहला ऐसा सुल्तान का नाम सिकंदर लोदी। आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपको लूसेंट में नहीं मिलते, इसलिए इन क्वेश्चन को आप ज़रूर याद रखेंगे।
सिकंदर लोदी के बाद गद्दी पर कौन बैठा? तो सिकंदर लोदी का एक पुत्र था जिसका नाम था इब्राहिम, और इब्राहिम गद्दी पर बैठा सिकंदर लोदी के बाद, जब उसकी मृत्यु गले की बीमारी से 1517 ईस्वी में हो गई। इब्राहिम किसका पुत्र था? कभी ये क्वेश्चन अगर आपके सामने आए तो आप लिखेंगे सिकंदर लोदी का। और सिकंदर लोदी के पुत्र इब्राहिम की एक उपाधि थी, जब ये गद्दी पर बैठा इसकी उपाधि थी इब्राहिम शाह। क्या नाम था? इब्राहिम शाह। और इब्राहिम शाह दिल्ली की गद्दी पर बैठा ऐसा नहीं कहेंगे, हम कहेंगे ये कहाँ पर बैठा? आगरा की गद्दी पर बैठा। और जब ये आगरा की गद्दी पर बैठा इसकी उपाधि थी इब्राहिम शाह, तो इसका नाम पड़ा इब्राहिम लोदी। क्या नाम पड़ा? इब्राहिम लोदी, क्योंकि लोदी वंश का ये शासक बना तो इसके नाम पर इब्राहिम लोदी लगा। नेक्स्ट है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ये आपका बनता है कि पानीपत का पहला युद्ध कब और किसके बीच हुआ? तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो हुआ था 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में। लेकिन किस किस के बीच हुआ? तो उस समय पर वहाँ का शासक था इब्राहिम लोदी और वहाँ पर आक्रमण किया बाबर का। ठीक है, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ 1526 ईस्वी में और हरियाणा में पानीपत पड़ता है, इसको याद रखिए। तो क्वेश्चन क्या बनता है कि पानीपत कहाँ पड़ता है, यानी कि क्वेश्चन ये कहेगा कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब, कहाँ और किसके बीच हुआ। तो पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हरियाणा में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था और इस युद्ध में इब्राहिम लोदी की हत्या कर दी गई थी, इब्राहिम लोदी मारा गया था। तो याद रखिए पानीपत का पहला युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर की विजय हुई, बाबर की जीत हुई थी। बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए किसने सपोर्ट किया था? तो देखिएगा, जब पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ तो इब्राहिम लोदी बाबर के बीच हुआ, जिसने बाबर के जीत का डंका वहां पर बजा दिया। इसमें हुआ ये कि इब्राहिम लोदी का एक भाई था जिसका नाम था दौलत खां और इब्राहिम लोदी का एक चाचा था जिसका नाम था आलम खां। ये दोनों ही इसके खिलाफ थे।
ठीक है, इसके भाई और इसके चाचा ये दोनों ही इसके क्या हो गए, खिलाफ हो गए। और खिलाफ होने के साथ साथ ये जो है किससे जाकर मिल गए, ये बाबर से जाकर मिल गए। और उन्होंने ही सारे राज दिए, सारा कुछ बताया। और इसके चलते बाबर ने जो है इब्राहिम लोदी के राज्य पर आक्रमण कर दिया। और इस बीच पानीपत में ये युद्ध हुआ था जिसमें इब्राहिम लोदी मारा गया था। तो क्वेश्चन ये आता है कि बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए किसने सपोर्ट किया था? तो कौन थे जो इब्राहिम का भाई दौलत खां और इब्राहिम का चाचा आलम खां, इन दोनों ने बाबर को सपोर्ट किया था। इस प्रकार इब्राहिम लोदी लोदी वंश का अंतिम शासक रहा था, अंतिम सुल्तान रहा था। तो यहाँ पर लोदी वंश को हमने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद लूसेंट यूनिट नंबर 28 विजयनगर साम्राज्य की बात करते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमने पांच वंश पढ़ लिए जो कि दिल्ली सल्तनत के कंप्लीट वंश थे और हमने यहाँ पर वो कंप्लीट किए एक एक क्वेश्चन को। लास्ट video में भी हमने तुगलक वंश को कंप्लीट किया था। तो video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिए, जिससे कि हमें पता चले कि आपको video कैसी लगी। एक बार यहाँ पर आप विजयनगर साम्राज्य पर थोड़ी सी नज़र डालिएगा, जिससे कि विजयनगर साम्राज्य के बारे में आपको थोड़ा पता चल जाए। तो लूसेंट में यूनिट नंबर 28 है विजयनगर साम्राज्य। और विजयनगर साम्राज्य जब हम संस्थापक की बात करते हैं तो ये दो भाई थे जिनका नाम हरिहर और बुक्का था। तो हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। और कैसे, देखिए विजयनगर का शाब्दिक अर्थ पहले आप जान लीजिएगा, क्योंकि विजयनगर का शाब्दिक अर्थ आपका एग्जाम में आ जाता है। तो याद रखिए जीत का शहर, विजयनगर का शाब्दिक अर्थ जीत का शहर है। और दोनों भाई हरिहर और बुक्का ने विजयनगर की स्थापना की थी। विजयनगर की राजधानी कहाँ पर? विजयनगर की राजधानी है हम्पी पर, हम्पी में। और हम्पी कहाँ पर पड़ता है? हम्पी पड़ता है आपका कर्नाटक में। कर्नाटक में हम्पी पड़ता है। तो याद रखिए जो हम्पी है, विजयनगर साम्राज्य है, उसके साक्ष्य यानी कि उसके जो खंडहर मिले वो कहाँ पर मिले? तो विजयनगर के खंडहर तुंगभद्रा नदी पर मिले। और तुंगभद्रा नदी कहाँ पर पड़ती है? हम्पी में। और हम्पी कहाँ पर है? कर्नाटक में। इसको आप याद रखिएगा। इसके बाद एक बात आपको याद रखनी है कि विजयनगर की एक भाषा थी वो खुद की भाषा कौन सी थी? तो ये भाषा थी तेलुगु। इसको आप याद रखिएगा, विजयनगर की भाषा कौन सी है? तेलुगु है। तो क्वेश्चन कैसे बनते हैं कि विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर एवं बुक्का जो दोनों भाई थे, और विजयनगर का शाब्दिक अर्थ जीत का शहर और राजधानी हम्पी कर्नाटक में, और विजयनगर साम्राज्य के साक्ष्य यानी कि उसके जो खंडर मिले वो कहाँ पर मिले? वो मिले तुंगभद्रा नदी के किनारे। और तुंगभद्रा नदी कहाँ पड़ती है? हम्पी में। और हम्पी कहाँ पर है? कर्नाटक में। विजयनगर साम्राज्य की खुद की अपनी एक भाषा थी जिसको कहा विजयनगर की राजभाषा। और विजयनगर की राजभाषा कौन सी थी? तेलुगु। कौन सी भाषा थी? तेलुगु थी। एक बात आप याद रखिएगा कि हरिहर और बुक्का ने विजयनगर की स्थापना किसके आशीर्वाद प्राप्त करके की थी? तो किसने आशीर्वाद प्राप्त किया था जब हरिहर और बुक्का ने विजयनगर की स्थापना की? तो इन्होंने आशीर्वाद प्राप्त किया था विधारण्य संत का। और विधारण्य संत कौन थे? हरिहर और बुक्का के गुरु थे। तो क्वेश्चन बन जाता है कि हरिहर और बुक्का के गुरु का नाम क्या था? तो हरिहर और बुक्का के गुरु का नाम विधारण्य संत था। और विधारण्य संत के साथ साथ ये उनके जो है शिष्य थे, जिसके आशीर्वाद से इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। एक बात आपको याद रखना है कि जो विजयनगर साम्राज्य है उसमें हम पांच वंश को पढ़ने वाले हैं, जिसमें से पहला वंश हम पढ़ेंगे संगम वंश। और संगम वंश का साम्राज्य कब तक चला? 1326 ईस्वी से 1486 ईस्वी तक, लगभग 150 वर्ष, 150 वर्ष तक संगम वंश विजयनगर साम्राज्य पर शासन करता है। तो याद रखिए, संगम वंश का संस्थापक भी विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का ही हैं। और संगम वंश किसके नाम पर इन्होंने स्थापित किया? तो इनके पिता का नाम था संगम, और उसी के नाम पर इन्होंने एक नगर का साम्राज्य खड़ा कर दिया जिसका नाम पड़ा विजयनगर साम्राज्य, और उसी में अपने पिता के नाम पर संगम वंश को इन्होंने रखा। तो याद रखिए, विजयनगर साम्राज्य हरिहर और बुक्का ने किसके कहने पर, किसके आशीर्वाद से रखा था, संस्था स्थापित किया था? वो किया था विधारण्य संत के द्वारा, जो कि इनके गुरु थे। और अपने पिता के नाम पर कौन सा वंश इन्होंने स्थापित किया? अपने पिता के नाम पर संगम वंश स्थापित किया। और संगम वंश इसलिए स्थापित किया क्योंकि इनके पिता का नाम क्या था? संगम था। तो दोस्तों, आज यहीं पर इस video को समाप्त करते हैं। नेक्स्ट video में विजयनगर साम्राज्य को COMPLETE करेंगे और इसी तरीके से एक एक पॉइंट को हम यहाँ पर देखेंगे। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में, और नेक्स्ट video इससे भी अच्छी आपको धमाकेदार मिलने वाली है, तो video में आप जुड़े रहिएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में।